ओके स्वागत है दोस्तों हमारे चेक्पोइंट के लेक्चर नमबर टू में और शुराब करने जा रहे हैं हम लेक्चर नमबर टू एंड इसमें हम समझेंगे चेक्पोइंट के हिस्ट्री के बारे में कि क्या ऑपरेटिंग सिस्टेम चेक्पोइंट में यूज होते हैं और ह हम समझेंगे checkpoint firewall का packet flow क्या है checkpoint firewall पे जब भी कोई packet receive होता है तो उसको वह कैसे process करता है आगे and then different type के deployment checkpoint में जो use होते हैं वह हम जानेंगे and then thriller architecture जो checkpoint का thriller architecture है उसके बारे में हम जानेंगे तो start करते हैं तोस्तों अगर हम history की बात करें तो checkpoint पॉइंट जो कंपनी है वो किस कंट्री की है वो है इसराइल की एंड ये कव इस्टेबलिश भी थी क्या हुई थी ये आप गूगल में टाइप करके सर्च कर लिजेगा तो चेकपोइंट इसराइल की कंपनी है इनिशिली चेकपोइंट जो उपरेटिंग सिस्टम यूज़ करती थी वो इस्प्लैट यूज़ करती थी जो कि आपका लिनिक्स बेस्ट उपरेटिंग सिस्टम था बात में चेक पॉइंट ने नोकिया एक कमपनी थी जोकि फायर व deepest बनाती थी अभी तो मॉबाइल, बनाती थी नोकिया तो चेक पॉइंट ने नोकिया को खरीद लिया था तो उन्होंने बाद में इपसो और स्प्लैट को कमबाइन करके यानि इपसो प्लास स्प्लैट को कमबाइन करके गाया उपरेटिंग सिस्टम बनाया और जो की आपका लिनिक्स प्लास यूनिक्स बेस उपरेटिंग सिस्टम था एंड बात करें गाया नाम क्यों रखा तो गाया दोस्तों इजिप्ट की लेंग्वेज में मदर को कहा जाता है तो इन्होंने नाम गाया रखा तो वहराल इस स्लाइड में इतना ही अगर आपको कोई डाउट हो तो आप हिस्ट्री तो आप चेक पॉइंट की गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं तो आगे बढ़ते हैं अपने लेक्चर में हमारी नेक्स स्लाइड है पैकेट फ्लो ओके अगर दोस्तो पैकेट फ्लो की बात करें तो हर वाइर वल का अपना-पने डिफेर्ट डिफेर्ट फ्लो होता है और aasa का अपना अलग है easa 8.2 जो लेटेस्ट है 8.2 नहीं 8.2 के बाद की जी अतने pción आये हैं थोड़ा डिफ्रेंट आया है Packet Flow का, वो क्या है हम जब ASA की सीरीज अपलोट करेंगे तो जानेंगे and Checkpoint के अगर हम बात करते हैं तो Checkpoint का Packet Flow कुछ इस तरीके से है जब भी कोई Packet हमारे Checkpoint Firewall को Receive होता है तो सबसे पहले वो same database को check करता है दोस्तों same database क्या इसके बारे में confuse होने की जरूबत नहीं है हम अपने next lecture में पढ़ लेंगे अगर हलका हलका बताया जाए तो same database होता है एक rule create होता है smart view monitor एक टूल होता है checkpoint का उसके अंदर जहांपे कि आपको अगर पता लगता है किसी particular IP से कोई attack हो रहा है और आपको से suddenly block करना है तो हम उसे same database में include करके rule create करते है और then checkpoint आपका चेक करेगा anti-spoofing को interface पर जो आप anti-spoofing configure करते हैं उसे check करेगा then next number पर वो आपका rule चेक करता है कि क्या firewall पे उस packet के लिए गज़ने यानि उस source और इस destination और पर्ट के लिए कोई rule डला है या नहीं डला है आगर rule है तो next step और destination next net चेक करताए क्या इस packet के लिए इस source और lotta destination के लिए कोई destination net है या नहीं है अगर है तो ठीक है नहीं है तो तो नेक्स स्टेप के आगे बढ़ेगा route look up चेक करेगा route look up में क्या करेगा वो उस पैकेट के राउट चेक करेगा कि क्या इस pakेट के इस source IP के रिए और इस destination के लिए कोई route है या नही है अगर है तो ठीक है नही है तो अगे फरवड करेगा अगर है तो भी आगे forward करेगा Then वो चेक करेगा source net क्या इस packet के लिए कोई source net है अगर है तो ठीक नहीं है तो आगे forward करेगा And then चेक करेगा आपका VPN क्या जो IP आप firewall को receive हुआ है वो किसी existing VPN का member है या नहीं है तो वो चेक करेगा अगर existing VPN का member है तो उसे उस VPN के थूरू ट्रांसपर करेगा आगे forward करेगा अगर नहीं है तो आगे inspection के लिए forward करेगा दोस्तो layer 7 inspection क्या होता है इसमें आपका URL चेक किया जाता है कि बंदा Facebook एकसेस करना चाहता है YouTube या उसे allow करना है नहीं करना है आपका IPS चेक किया जाएगा कि क्या अगर कोई attachment forward हो रहा है तो क्या उसमें कोई malicious virus है या कुछ भी चीज ऐसी है and then identity awareness and all other things it will check in layer 7 and then finally वो आपके packet को route करेगा तो अगर इनमें से कोई भी criteria उसे match नहीं करता है तो उस packet को वहीं पर discard कर देगा and discard कर देगा means अगर destination net check करता है और उसके लिए destination net नहीं है तो भी उसे forward करेगा अगर है तो उसके according forward करेगा तो discard कर देगा मतलब कि अगर उसका rule policy अगर पहले जी block है तो वो यहाँ पर discard करेगा यहाँ पर discard करेगा और अगर route नहीं है तो यहाँ पर discard करेगा तो condition apply होती है अला कला तो I hope आप लोगे यह समझ में आगे आओगा packet flow किस तरीके से checkpoint के उबाग करता है तो हम आगे बढ़ते हैं अपने slide में ओके सो ओके दोस्तों अगर हम deployment की बात करते हैं अपने checkpoint firewall में तो checkpoint firewall का deployment कुछ बाकी firewall से अलग रहता है यहाँ पर दोस्तों deployment की बात करें तो पहले नमबर पर checkpoint का deployment आता distributed deployment जिसमें की आपका gateway अलग होता है and management server अलग होता है इन दोनों के बीच की connectivity एक secure way में होती है जिसे secure internal communication का जाता है और secure internal communication कैसे वाग करता है यह हम आगे जानेंगे and बहराल आप इतना जानेंगे कि यह 128 AES 128 bit encryption algorithm यूज करके secure manner में एक connection establish करता आपकी gateway और management के बीच में और next हमारा है deployment stand alone deployment दोस्तों अगर stand alone deployment की बात करें तो stand alone deployment वो deployment होता है जिसमें की आपका management plus gateway server दोनों same box में होते है यानि यह आपका stand alone box है यह equal होता है आपके management plus gateway यानि दोनों का combination होता है एक single box के अंदर ओके तो stand alone और distributed deployment को लेके फिर हम फर्दर आगे different deployment करते हैं अपने firewall को high availability में configure करने में लैट्स अब मैं example देता हूँ एक चोटा सा यह मेरा firewall है यह gateway only single gateway यह distributed deployment की मैं बात कर रहा हूँ management server की जगा मैंने क्या किया मैंने अपना stand alone box यह आप डाल दिया यह security gateway प्लस management दोनों काम करेगा तो मैंने इनको बाद में fail over यानि high availability में डाल दिया कि यह gateway भी है यह भी gateway है and management अगर मुझे चाहिए तो only मेरे पास single management है जो की stand alone box है और ऐसे ही हम क्या कर सकते हैं कि एक management अलग से box ले सकते हैं distributed deployment के according और एक stand alone box लिया मैंने security प्लस management और मैंने इसको primary management बना दिया इसको secondary management बना दिया और मेरे gateway रहेगा तो traffic मेरा सारा यहां से पास होगा policy push अगर अगर प्राइमेरी मैं यहां से करूँगा अगर यह down हो जाता है तो यह stand alone box तो है तो मैं policy यहां से push करूँगा तो different different type के मैं deployment create कर सकता हूँ बस basic अगर हम deployment की बात करते हैं तो two type के deployment होते हैं distributed and stand alone तो I hope आप लोगों के समझ में आगया होगा तो आगे बढ़ते हैं ओके दोस्तो three layer architecture यह question अगर आप किसी भी checkpoint firewall का interview देने जाते हैं तो वापे पहला question यही पूछा जाता है कि three layer architecture क्या है checkpoint में तो it's not a big deal आप अगर ध्यान देंगे तो यह समझ में आ जाएगा बाकी जब हम आगे practical करेंगे तो और ज़्यादा की layer हो जाएगा तो इसको जानते हैं ओके दोस्तों तो बात करते हैं checkpoint three layer architecture की तो मैं बताना चाहूंगा यह जो चेक पॉइंट पॉलिसी एडिटर जो पहले नमबर पे हमारा PC जो हमें शो कर रहा है इसे technical language में हम चेक पॉइंट की language में हम कहते हैं smart console मैं लिख देता हूँ आपे स्मार्ट कॉंसोल और होता क्या है इसमें हम अपने PC से अपने management server का access लेते हैं और access किसके थूर लेते हैं दोस्तों हम लेते हैं smart dashboard के थूर अब smart dashboard क्या है यह जब हम practically पढ़ेंगे तब समझेंगे यह आप अब इतना समझ लीजे कि एक console होता है यानि like मुझे facebook access करना है तो मैं facebook.com डालता है तो मेरे सामने एक page आजाता है जिसमें हमें username और password डालना होता है username password डालने के बाद facebook page जब हमारे सामने open हो जाता है तो उसमें हम कोई भी status पोस्ट कर लेते हैं तो similarly यह जो management server से हम console लेते हैं एक tool आता है smart dashboard उसे access करते हैं अपने pc में या smart dashboard की तरह smart view monitor, smart tracker, smart view update, smart view event तो काफी सारे tool आते हैं तो generally हम smart view dashboard पे changes करते हैं अगर मुझे rule create करना हो तो मैं smart dashboard को access करूँगा net करना हो, VPN create करना हो, identity awareness related तो सारा कुछ मैं mostly 90% काम अपना smart dashboard पे करता हूँ तो हमारा PC कहलाता है smart console जहां पे की हम smart console को access करके rule, policy, net जो भी हम requirement हम create करते हैं और जब हम create करते हैं तो हम create करते हैं अपने smart management server पे या इसको checkpoint management server का जाता है तो create करने के बाद हम policy push करते हैं तो अब management server का क्या काम है जो हमने changes यहां पे किया उन changes को यह अपने आप में store करेगा log की अगर हम बात करते हैं जो भी traffic का log आएगा वो यहां पे अपने आप में store करेगा तो management का काम है कि उन सारे चीज़ों को manage करना उनको अपने आप में store करना तो let's suppose मैंने कोई नया rule create करा मैंने policy push करी तो management server क्या करेगा उस policy package को जो यह let's suppose मैंने policy package है इस policy package को वो convert करेगा object अब अब डेक्ट अब अबचक कर लिए यह अन्डेशकोर यहां पर आता है यह नहीं आता है आप चेक लिएगा object अबचक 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 कर करके चेकपैंट पुश कर देता है अपने gateway पे अब gateway का क्या काम है gateway का काम है जो rule हमने यहां पर create किया था उसके according to traffic जो भी इसमें आएगा in या out होता है उसको filter करेगा तो I hope आप लोगे समझ में आ गया हुआ क्योंकि आप technical तो है इतने तो quickly एक बार देखते हैं मैंने rule create किया अपने PC पे PC से वो rule apply हुआ store हुआ आपके management server पे management server ने उसको required format में convert करके apply कर दिया gateway पे किस format में object underscore zero object underscore zero underscore five dot c format में और यह आपका उसके accordingly traffic को filter करेगा जो भी changes आपने की है तो I hope आपको समझ मागया होगा और अगर हम नाम की बात करते हैं एक बार फटाफट देख लेते हैं इसको कहते हैं smart console smart view no no smart management server SMS और इसको कहते है smart gateway SG या आप इसको technical language में enforcement module कह सकते हैं तो आगे बढ़ते हैं अपने lecture में ओके तो दोस्तों यह lecture नहीं पर समाच्ट होता है आपका और daily की तरह यहां पर मैंने question put up किया है कि जो कि आपको search करना होता है आपको कुछ extra अपने आप अपनी और से effort देना होता है कि डिफरेंस किया है चेक पॉइंट और ASF firewall के बीच में आपको major difference किया लिखता है तो आप जो भी आपको difference लिखता है major difference आप कमेंट कीजिएगा और अगर आप कमेंट नहीं करते हैं तो आप अपने knowledge database जो आपके mind में उसमें आप डालीजेगा तो आप हमें follow कर सकते हैं facebook.com पे network seal के नाम से मैंने एक page create किया हुआ है यह सभी के लि और आप हमें हमारी website पे follow कर सकते है networksealacademy.networksealacademy.com पर और धन्यवाद दोस्तो थैंक्यू